नमस्कार, मैं मिथुन यादव आप सभी का Competition Community पर स्वागत करता हूं। ये वीडियो का जो मुख्य जो चर्चा का विषय होगा वो आप यहाँ पे हेडिंग भी देख सकते हैं कि कैसे CGPSC मुख्य परीक्षा यानी मेंस में आप मैथमेटिक्स में बेहतर उत्तर लिख करके मैक्सिमम मार्क्स को प्राप्त कर सकते हैं। अभी जस्ट प्रीलिम्स का पेपर आप लोगों ने दिया है और प्रीलिम्स मैंने आपको सीसेट यूट्यूब पे पढ़ाया भी है। तो सीसेट जो हम पढ़ा रहे थे वहाँ पे हमारा पढ़ाने का अप्रोच बहुत अलग था, लेकिन मेंस में वो अप्रोच के साथ नहीं जा सकते हम, ये बात आपको एहसास भी होगा। बीइंग एज ए CGPSC एस्पिरेंट ये बात आपको समझनी होगी कि प्रीलिम्स में आपसे वो क्या उम्मीद करते हैं और मेंस में वो आपसे क्या उम्मीद करते हैं, और हमें रणनीति बिल्कुल अलग तरीके से बनाना चाहिए। प्रीलिम्स में खास करके सीसेट में हम बात करते हैं कि किसी क्वेश्चन को कैसे कम किससे कम समय में आंसर ला सकते हैं। खास करके पिछले दो साल से जो CGPSC के सीसेट का जो पैटर्न रहा है, जो लेवल रही है, उसको देखकर आपको एहसास हो गया होगा कि सीसेट में मुझे टाइम बचाना बेहद जरूरी है, यानी वहाँ पे शॉर्ट ट्रिक की जरूरत पड़ती है, लेकिन मुख्य परीक्षा में ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे आपको स्टेप वाइज स्टेप लिख करके दिखाना पड़ेगा। तो आज हम उसी चीज़ को यहाँ पे डिटेल में चर्चा करें। कुछ हम क्वेश्चन भी लिए हैं जो मैं लिख करके दिखाने वाला भी हूँ कि कोई भी स्टेप आपको छोड़नी नहीं है, यानी क्या क्या वर्ड लिमिट रखनी, इन सभी मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे। लेकिन अभी आप सारे बच्चे मेंस की जो है सो एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए आप स्ट्रेटजी तैयार कर रहे होंगे, तो आखिर मैं आपको इस स्ट्रेटजी में कैसे हेल्प कर सकते हैं, आइए हम देखेंगे एक एक करके। पिछले चार साल में अठारह से लेकर के इक्कीस में तक जो पेपर हुआ, मैंने आपको कहा कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे गए थे, कितने मार्क्स का पूछा गया था, इस बात की जानकारी होनी चाहिए। और यही जानकारी मैं आपको यहाँ पे क्या कि टेबल के फॉर्म में देने जा रहा हूँ, और इसके बाद हम कुछ क्वेश्चंस को लिख करके दिखाएंगे। इससे आपको एहसास तो हो जाएगा कि हाँ सर अब समझ में आ गया कि किस टॉपिक को कितने हम आपको टाइम देने जा रहे हैं। ठीक है, इसके बाद हम देखेंगे क्या क्या गलतियां हम करते हैं आंसर राइटिंग के दौरान, वो नहीं करनी है, यानी प्रिकॉशंस के तौर पर भी कुछ टिप्स मैं आपको बताऊंगा, उसका हम आगे चर्चा करेंगे। ठीक है, चलिए पहले देख लेते हैं एनालिसिस क्या है, क्या रहा है, आइए बात करते हैं। पहले आप आराम से देखिएगा, दो हज़ार अठारह की अगर हम बात करते हैं मेंस का, आपको लेफ्ट हैंड साइड में आपको टॉपिक दिख रहा होगा बहादुरों। इस टॉपिक को देख करके आप यहाँ पर यहाँ पे ध्यान समझिए सारे बच्चे, ठीक है। ये आपका दो मार्क्स में किन किन टॉपिक को टच किया उन्होंने, चार मार्क्स में किन किन टॉपिक को टच किया गया है सर, आठ मार्क्स में किन किन टॉपिक को टच किया गया है और दस मार्क्स में किन किन टॉपिक को टच किया गया है। सबसे पहले सारे बच्चे बता दूं कि मेंस में पचास में से मैथमेटिक्स का वेटेज ऑलमोस्ट फोर्टी सिक्स, फोर्टी फाइव के आसपास दिख रहा है। रीजनिंग की वेटेज पिछले कुछ सालों से एक सवाल या दो सवाल ही दिख रहा है। तो आपको ये जब तैयारी करें ध्यान रखिए कहाँ पे कितनी वक्त मुझे देना चाहिए। मैथमेटिक्स का वेटेज बहुत ज़्यादा दिख रहा है। तो आप यहाँ पर देखें कि यहाँ पे देखो रेशनल नंबर आपका एक टॉपिक है जहाँ पे अठारह में एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। वैदिक मैथ से एक क्वेश्चन चार मार्क्स में पूछा गया था, क्या पूछा गया था वो आपके जब प्रीवियस जो खोलेंगे वो आपको एहसास हो जाएगा। ठीक है, उसी तरीके से आप सारे टॉपिक्स देखते हैं। रेशियो एंड प्रोपोर्शन से बात करें, एलसीएम एचसीएफ से दो मार्क्स में सवाल यहाँ पे देखने को मिला है। ठीक है, रेशियो प्रोपोर्शन सवाल यहाँ पे दो मार्क्स में दो क्वेश्चन देखने को मिला था, बहादुर चार मार्क्स में एक क्वेश्चन देखने को मिला था।
इसी वे में जहाँ पे जो जो क्वेश्चन पूछा था लाल कलर से मैं दिखा दिया हूँ, इसको आप प्रॉपर वे में स्क्रीनशॉट लेके एनालाइज जरूर कर लीजिएगा। हम मेरा मैं जो आज मेरा मेन मुद्दा है वो हमारा है कि किसी क्वेश्चन को ले और उसको हम लिख करके दिखाएं, लेकिन ये काफ़ी हेल्प करेगा। मैं हट जा रहा हूँ ताकि इसका स्क्रीनशॉट एक बार आप जरूर ले लें। अब बहादुरों बात करते हैं 2019 की। एक बार उसी तरीके से 19 को भी एनालाइज कर सकते हैं आप। रेशनल नंबर से सिर्फ दो मार्क्स में एक क्वेश्चन ही पूछा गया था, बाकी क्वेश्चन उससे नहीं पूछी गई थी। अगर हम बात करें वैदिक मैथमेटिक्स से, यहाँ पर फिर से चार मार्क्स में एक क्वेश्चन पूछा गया था। सर एलसीएम से पे नजर डालें, यहाँ से फिर से दो जो है सो मार्क्स में एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया था। उसी प्रकार आगे हर एक टॉपिक को एक बार आप जरूर एक नजर से देख लें ताकि एहसास हो हाँ सर किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जब भी आप अपनी स्ट्रेटजी को बनाएं तो बहादुर इसको जरूर एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि इतनी मेहनत करके आप डिटेल नहीं जुटा सकते हैं, कोई बुक्स में आपको चीज़ नहीं मिलेगा, याद रखिए इस बात को, ठीक है। चलिए तो हम उसी तरह से 2020 और 21 के बारे में थोड़ा देख करके हम आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं। 2020 को थोड़ा सा यानी स्क्रीनशॉट लेकर के घर में आराम से बैठ करके प्रॉपर एनालाइज कर लीजिएगा किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन कितने मार्क्स से पूछा गया, ठीक है बहादुरों, आगे बढ़े। अब हम 2021 की भी चर्चा कर लेते हैं मुख्य परीक्षा की, ठीक है। क्या पूछा गया था? अगर हम बात करते हैं रेशनल नंबर से, तो रेशनल नंबर से दो मार्क्स में दो क्वेश्चन पूछा गया था और ये दो क्वेश्चन क्या पूछा था उसमें से एक क्वेश्चन हम यहाँ पे रखने का भी प्रयास किए हैं। एकदम हलवा पूछता। आपको मैं बताते चलूं कि जब मेंस की एग्जाम की बात करते हैं तो यहाँ पर लेवल बहुत कम होती है। कोई बच्चा इस बात से डरे ना कि सर प्रीलिम्स में अगर इतने टफ लेवल आए तो मेंस में और डिफिकल्ट आएंगे, बट नहीं, CGPSC ये बिल्कुल अपोजिट होती है। सी सेट क्वालिफाइंग होती है, वहाँ पे वो अपनी जितनी लेवल दिखाना होता दिखा देते हैं, लेकिन मेंस जो है सो लिखने वाला एग्जाम है गाइस, यहाँ पर जो है सो लेवल उससे आधा से भी काफ़ी कम होता है, तो डरने की जरूरत नहीं है। कई बच्चे फ्रस्ट्रेट हो गए, सर मेरे से प्रीलिम्स में मैथ नहीं बना तो मेंस में कैसे बनेगा, लेकिन नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। इसके लिए आप प्रीवियस ईयर के पेपर खोलिए और थोड़ा खुद में जो है सो सेटिस्फाई हो जाइए तो ज़्यादा बेटर होगा। आइए बात कर लेते हैं ना। तो यहाँ पे सर वैदिक मैथ से भी एक क्वेश्चन पूछा गया था दो मार्क्स में, ठीक है। सर ये एलसीएम एसएफ से पूछा गया था, बोले बिल्कुल पूछा गया दो मार्क्स में, बाकी भी कहीं पूछा गया नहीं था। सर डीआई से क्वेश्चन दस मार्क्स से पूछा गया था और ये डीआई जो पूछा गया था बहादुर हलवा होता है। अगर आपको डीआई से डर अभी भी लगता है तो मैं बता दूं, सीसेट के दौरान जो हम लेक्चर नंबर 17 और लेक्चर नंबर 18 जो लिए थे, अगर उस वो भी अगर आप प्रॉपर देख करके जाते हैं तो भाषा तो बना ही लेंगे, तो आपको डीआई को लेकर के जो अंदर से डर है वो बिल्कुल खत्म होगा, खास करके वैसे बच्चे जो इनिशियल लेवल से शुरुआत कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आप पूरी तरह से देख करके एहसास तो हुआ होगा सर किस टॉपिक से कितनी मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया है। अब हम सीधे प्रिकॉशंस के तौर पर देखते हैं, जो बच्चे मैथमेटिक्स में जो मिस्टेक बार बार करते हैं वो मिस्टेक्स आप बिल्कुल ना करें, और ना मैं आपसे उम्मीद करता हूं और ना एग्जामिनर आपसे उम्मीद करते हैं, ठीक है भाई। तो सर ये क्या क्या टिप्स आप देना चाहेंगे? हम बोले सबसे पहली जो टिप्स हम देना चाहेंगे आपको प्रेजेंटेशन को लेकर के। जब आप कॉपी को लिखेंगे ही, जब आप लिख रहे होंगे तो आपका प्रेजेंटेशन बहुत क्लियर होनी चाहिए, क्योंकि जो एग्जामिनर होता है वो आपको जानता नहीं है फेस वाइज, और वो आपको जानने में कोई इंटरेस्ट है भी नहीं उसको, वो आपको जानना भी नहीं चाहता कि आप कौन है। आप कितना जो है सो इफिशियंट ऑफिसर बनेंगे और किस तरह से आप है ना सर्विस में कार्य करेंगे, ये आपको आपकी कॉपी को के माध्यम से उनको बताना है, और वो उसी तरीके से जज भी करेंगे। तो अपनी कॉपी इतनी बेहतर तरीके से लिखें कि उस चीज़ का वो परिचय आप दें कि हाँ हम एक सिविल जो बेहतर सिविल सर्वेंट हैं।
क्योंकि आपसे पर्सनल मिल करके बात है तो इंटरव्यू में करेंगे नहीं, पहले मेंस तो क्वालिफाई करें। तो ये पूरी तरह से जब आपका रिप्रेजेंटेशन हो, रिप्रेजेंट बहुत बेहतरीन करें, खास करके राइटिंग का जरूर ख्याल रखिएगा, ठीक है। कई बच्चे बोलते हैं सर मैथ्स में राइटिंग का उतना खेल नहीं होता, लेकिन अगर आपकी कॉपी पढ़ने में उन्हें थोड़ा सा परेशानी हुआ तो वो क्यों पढ़ेगा आपकी कॉपी यार, बताओ ना, क्यों पढ़ना चाहेगा वो, ठीक है। तो ध्यान रखिए इस बात का आप, है ना। तो प्रेजेंटेशन के साथ साथ लैंग्वेज, कई बार बच्चे क्या करते हैं जो खास करके इंग्लिश मीडियम के बच्चे होते हैं, उसको लगता है यार हम डीएवी में जो दस साल पैसा दिए हैं या सेंट फ्रांसिस में बड़ा पैसा दे करके आए हैं, वो हम कब बताएं उसको कि हम डीएवी इंग्लिश मीडियम वाले हैं। तो बिल्कुल ऐसा गलती ना करें कि ऐसा ऐसा वर्ड इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें जो उनको समझ ना आए। तो अगर उसको समझ नहीं आए तो फिर बहुत दिक्कत जाएगी, वो फिर नंबर्स काटते हैं। तो आप किसी भी सब्जेक्ट्स में आंसर राइटिंग लिखें तो ध्यान रखिएगा थोड़ा सा लैंग्वेज को जितना सिंपल रखें तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि आप समझिए आपकी जॉब की जो प्रोफाइल है वहां पर आपके इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे नहीं आएंगे आपको समस्याएं लेकर के, आपके किसान आएंगे, मजदूर आएंगे, तो आपकी सिंपल भाषा उन जो है सो किसानों को, उन गरीबों को, उन मजदूरों को भी समझ में आए। समझिए, आप अपनी हर आंसर राइटिंग को लिखते समय अपनी सर्विस की जो वर्क प्रोफाइल है उसे जरूर जोड़ करके लिखिए, तब आप बेहतर आंसर लिख पाएंगे। आप जरूर जोड़िए कि आपकी वर्क प्रोफाइल क्या होगा और वर्क के दौरान किन किन लोगों से आपका सामना होगा और उनको हम कैसे अपनी भाषा को प्रॉपर तरीके से समझा दें ताकि वो समझ करके चले जाए। इस बात को जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब क्या मैथमेटिक्स में क्या होता है, देखो प्रीलिम्स में पहले मैं कहा था, मैंने शॉर्ट ट्रिक जबरदस्त बताया था, वहां पे मैं देख करके दो से तीन लाइन में आंसर लिया, तो वहां स्टेप का मैं ख्याल रखता भी नहीं, लेकिन मेंस में ऐसा नहीं है, यहाँ पे स्टेप वाइज स्टेप लिखना पड़ेगा, एक भी स्टेप यहाँ पे छोड़ेंगे तो आपको नंबर यहाँ पे कट जाएगा, ठीक है। ध्यान रखिए बात का, नंबर कटते नजर आएंगे आपका। कई बार बच्चे क्या करते हैं, आधा अधूरा लिख करके छोड़ देते हैं, लेकिन नहीं, आपको एक कंप्लीट आंसर यहाँ पर लिखना मैथ में कर करके ना, तो मैथमेटिक्स में आपको जो है सो कंप्लीट आंसर जरूर लिख करके दीजिएगा, कहीं भी आपको है ना किसी स्टेप को छोड़ना नहीं है, आधा अधूरा लिखने से कोई ज्यादा फायदा नहीं है, ठीक है, ध्यान रखना इस बात को। अब क्या करते हैं प्रैक्टिस। देखो मैथमेटिक्स ऐसा चीज है कि ये हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पॉलिटी नहीं है मेरे दोस्त कि वहां पे कुछ भी अगर ध्यान में आ रहा है तो मैं उसको कुछ भी टोपी पहना दूंगा। यहां पर अगर आप ध्यान प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो स्टेप वहां पे भूलेंगे और यहां पे नंबर आपके कटेंगे। तो मैथमेटिक्स तो है ही यार प्रैक्टिस का चीज, जितना ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा मार्क्स होगा। और यही वो पेपर है जहां पर आप चैलेंज भी कर सकते हैं कि सर पचास में से अगर 46 मैथ रहा तो 42, 43 तो बड़ा आसानी से ले आएंगे सर, बाकी इतनी कॉन्फिडेंस से कहीं भी नंबर आप प्राप्त नहीं कर पाएंगे, किसी विषय की हम बात कर रहा हूं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है बात को। तो यहाँ पे नंबर भी बहुत ज्यादा उठता है, तो प्रैक्टिस एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा इसका, ठीक है। वही मैंने बोला कंप्लीट आंसर लिखिएगा। अब समझिए, अब होता क्या कि मैथ्स में अगर कोई भी आंसर अगर आप लिखते किसी भी क्वेश्चन का, तो जनरली आपको तीन स्टेप लिखनी चाहिए। पहला देखिएगा स्टेप जो है सो कितनी होनी चाहिए मैथमेटिक्स में, मैं फिर बता दूं कि स्टेप वन, खास करके स्टेप वन में क्या लिखे, जो भी आपको डेटा गिवन है ना, जो भी गिवन है, गिवन डेटा को जरूर लिख लीजिएगा, क्योंकि एग्जामिनर के पास उतनी वक्त नहीं होती कि वो पहले क्वेश्चन पढ़ेगा फिर डेटा आपके आंसर में खोजेंगे। अगर गिवन डेटा को शॉर्ट में देख लिख देंगे तो उसको एहसास होगा अच्छा अच्छा ये डेटा दिया गया है जिसका इस्तेमाल आप यहाँ पे किए हैं। कभी उनको एहसास ना हो मैथमेटिक्स में कि आप कोई नया डेटा कहाँ से लेके आ गए। सोचिए खुद की क्वेश्चन बारह पढ़ेगा, आपका आंसर देखेगा, उनको परेशानी नहीं होनी चाहिए, फिर समझा रहे हैं। तो पहला स्टेप गिवन डेट जो भी दिया उसको लिखिएगा। आप मिडिल जो है सो स्टेप टू होगा, है ना। स्टेप टू में आप जो भी अगर मान लीजिएगा कि कोई भी क्वेश्चन में अगर कोई फार्मूले से लग रहे फार्मूला या जो भी आपका कॉन्सेप्ट है उसको आप मिडिल में रखिएगा। यानी स्टेप टू में आप कोई फार्मूले से कोई सवाल बन रहा है फार्मूले चिपका दीजिए, कोई कॉन्सेप्ट है तो उस कॉन्सेप्ट को यहाँ पे लिखिएगा। तो यहाँ पे स्टेप टू में क्या होना चाहिए बहादुर आपका, या फार्मूला या कॉन्सेप्ट, फार्मूला या कॉन्सेप्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है मुख्य एग्जाम में। और सीधा सीधा आप लिखने के बाद कैलकुलेशन के बाद स्टेप थ्री तक आप पहुंचिए। स्टेप थ्री में सीधा सीधा आंसर को है ना कैलकुलेशन करने के बाद आंसर तक पहुंचने का प्रयास करिएगा। और आंसर को लिखने के बाद हाईलाइट जरूर कर दें कि ये हमारा उत्तर है, ये ध्यान रखिए बात, ठीक है। तो आप किसी भी स्टेप को मिस नहीं कर सकते, यहाँ पे ध्यान रखना। तो ये हमारे जो है सो स्टेप थे। आइए हम इसी स्टेप को इस्तेमाल करके कुछ आपको उत्तर लिख करके बता रहा हूँ, वो ज़्यादा जरूरी है भाई, ठीक है। खास करके मैंने बोला प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटेशन बहुत अच्छी होनी चाहिए, राइटिंग का विशेष तौर पे ख्याल रखिएगा। ये जो बाकी समय बचा हुआ इस समय में आप क्या करें, आप राइटिंग पे भी थोड़ा ख्याल रखिएगा कि राइटिंग कैसे इंप्रूव किया जा सकता है, ठीक। प्रीलिम्स का मार्क्स जुड़ना नहीं, वो तो क्वालिफाइंग होती है, आपका जो भी मेरिट लिस्ट तैयार होगा सब मेंस से ही होगा। अब देखो जो क्वेश्चन यहाँ पे लिख रहा हूँ, ये क्वेश्चन हर एक साल लगभग अगर हम 12 से बात करें तो ये 6-7 बार आपको दिख जाएगा प्रीवियस ईयर खोलेंगे तो। कभी इसको 4 मार्क्स में पूछ लेता है बहादुर, कभी इसको 2 मार्क्स में पूछ लेता है, ठीक है, बट पूछा जरूर है। ये आपको 2020 की बात करें, 2016 की उठा लीजिए, 2012 में उठा लीजिए, 2013 में उठा लीजिएगा, ये हर एक साल ये सेम सवाल उठाया गया है। लेकिन कई परिवर्तन कुछ हुआ है। तो यहाँ पे दो परिमेय संख्या के बीच हिसाब से लिखा है कि जैसे दो परिमेय संख्या बताइए सर, ये जो गिवन परिमेय संख्या इसके बीच में, यहाँ पर दो परिमेय संख्या पूछा, कभी ये 3 पूछा है, कभी ये 4 पूछा है, बट जो है सो अप्रोच में कोई बदलाव नहीं होगा। तो ये क्वेश्चन जो मैं लिखा रहा हूँ सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है और इस साल भी आने का बहुत चांस है। आइए हम देखते हैं सवाल की शुरुआत कहां से करते हैं, ठीक है भाई। चलो, कब पूछा था सर ये? 2 मार्क्स के लिए पूछा था 2020 में। और यहाँ पर अच्छी बात है CGPSC में जो आपको यहाँ पे लाइन डॉटेड रहते हैं उसी में आपको लिखना होगा। तो जब भी आप प्रैक्टिस करें तो याद रखिएगा उसी जो गिवन जो लाइनें होती है उसी में आपको कंप्लीट करके देनी है उसको, ठीक है। तो एक्स्ट्रा अलबल बातें नहीं लिखना है, टू द पॉइंट लिखने का प्रयास करिएगा, उसको टॉपिक बनाने से बिल्कुल प्रयास मत करिए। तो चलिए हम देखते हैं सर इसको कैसे हम उत्तर इसका लिख सकते हैं सही तरीके से, ठीक। आइए बात करते हैं, किसी एक मीडियम लिख दूंगा, इंग्लिश या हिंदी में किसी एक में लिख दूंगा। तो हिंदी मीडियम के ज़्यादा बच्चे होते हैं तो मैं थोड़ा प्रयास करता हूँ कि हिंदी में आपको उत्तर लिख के दूँ वहाँ पे, ठीक है। तो हल में हम गए यहाँ पे, हम बोले ठीक है हल लिख लिए। हल में क्या क्या दिया है एक बार देख लीजिएगा सर। जो दो यहाँ पे फ्रैक्शन दिया उसको लिख दूं क्या? हम बोले 2 मार्क्स में नहीं भी लिखोगे चलेगा, अगर 4 मार्क्स में होगा तो आपको लिख देनी चाहिए, ठीक है। तो आप लिख सकते हैं सर, ठीक है, दिए गए है ना, चलिए दिए गए भिन्न दिए गए भिन्न कौन कौन है भाई देख लो, दो बटे तीन तथा पांच बटे सात है, ठीक है भाई। अब समझना, अब दिया गया है। अब पहला जो स्टेप करना है, देखो इसको बनाने का दो तरीका होता है। जब भी आप प्रीलिम्स के पेपर अब यहाँ पे आएंगे प्रैक्टिस करने के लिए हमारे साथ, वहाँ पे आपको डबल अप्रोच बताएंगे, लेकिन जो आपको मेन जो मुख्य एग्जाम में जो एक्सेप्ट करते हैं उसी को यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ एक तरीके से, ठीक है। अब क्या करते हैं, इसका जो फ्रैक्शन होती है ना, इसका फ्रैक्शन का जो डिनोमिनेटर होता है यानी कि जो हर होती है उसका आपको क्या करना है सर, एलसीएम निकाल देना है। तो यहाँ पे आपको लिखना होगा क्या कि जो ऊपर वाले अंश नीचे वाले हर बोलते हैं, जो बच्चे नहीं पता मैं बताता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे लिखिएगा, ठीक है, हरों का क्या लघुत्तम समावर्तक, ठीक है भाई, लघुत्तम समावर्तक क्या होगा, तो सर देखो थ्री और सेवन का जो अगर एलसीएम की कोई बच्चा बात करता है तो सर वो ट्वेंटी वन होगा, तो यहाँ पे आप ट्वेंटी वन लिख दीजिएगा, लिख दीजिए। हाँ, अब देखिए अब अगला स्टेप में क्या होने वाला है कि जो सर भिन्न आपको दो बट्टे तीन दिया था, आप समझिए ध्यान से। अब यहाँ पे इसका जो नीचे तो तीन है, हमें इक्कीस बनाना होगा, तो क्या करेंगे आप समझिएगा सर, इक्कीस को बनाने के लिए हमें क्या करना होगा सर, सात से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना होगा। जब सात से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा चौदह, और वही कितना हो जाएगा बहादुरों सर ये हो जाएगा इक्कीस, ठीक है। अब समझिएगा सर एक भिन्न नहीं है, एक और भिन्न है, तो उस भिन्न पर भी आपको चर्चा करना होगा। तो एक भिन्न बहादुरों कितना पाँच बटे सात है। अब देखिए ये सात है, हमको इक्कीस के बराबर बनाना होगा, तो इक्कीस कैसे बनेगा सर, जो ऊपर नीचे हम तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन से करेंगे तो क्या हो जाएगा पंद्रह बटे कितना होगा बहादुरों इक्कीस होगा। यहाँ तक कोई तकलीफ किसी बच्चे को नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब समझिए, अब जो भाषाएं बनाना होगा, देखिए आपको कितने जो है सो परिमेय संख्या निकालना होगा, तो सर ये दो निकालना है, कभी तीन कभी चार। अब अब इसका कॉन्सेप्ट क्या तो समझना ध्यान से, मैं लिखने जा रहा हूं ना, जितने परिमेय संख्या आपको निकालना होगा, ठीक है भाई, देखो यहाँ पे जितने, देखिए जितने परिमेय संख्या निकालना है, जितने, लिखिए बात को लिखना पड़ेगा, हर बात यहां पे लिखना है, ठीक है, समझिए, जितने परिमेय संख्याएं ज्ञात, ठीक है भैया, ज्ञात करनी है, ज्ञात करनी है, उससे एक अधिक, समझा, अगर दो निकालना बहादुरों तो एक अधिक मतलब क्या तीन, चार निकालना तो उससे अधिक कितना होगा पांच, ठीक है। तो यहाँ पे उससे एक अधिक संख्या, ठीक है, उससे एक अधिक संख्या, एक अधिक संख्या से, ठीक है भैया, एक अधिक संख्या से, फिर बोले दो है तो तीन, चार है तो पांच, ऐसे करके ना ध्यान रखिएगा। अब उससे अधिक दो संख्या से क्या करना होगा, ठीक है। अब देखो ध्यान से, जो मध्य में निकालना है, जो मध्य में निकालना परिमेय संख्या, समझ लो ठीक है भाई, जो मध्य में निकालना है उसी की बात कर रहे हैं। जितने परिमेय संख्या यहाँ पे और लाइन जोड़ सकता है, जितने परिमेय संख्या हमको निकालना है या मध्य में निकालना है, बात वही है, ठीक है, ध्यान। तो अब क्या होगा, जो दो परिमेय संख्या कौन कौन दिया गया, ठीक है, तो दिए गए परिमेय संख्या देखो ध्यान से, तो सर जितने परिमेय संख्या ज्ञात करनी है उससे एक अधिक संख्या से नहीं, दिए गए परिमेय संख्या के अंश और हर को तीन से गुना करना है, तीन से गुना करना है, तीन से क्यों से, क्योंकि दो निकालना है, तो भैया संख्या से दिए गए दिए गए परिमेय संख्या, या यहाँ पे इसके जगह पर डायरेक्ट संख्या भी लिख के दिखा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। दिए गए परिमेय संख्या के अंश तथा हर, अंश तथा हर, अंश तथा हर को तीन से गुना करते हैं, तीन से गुना करते हैं। बात क्लियर है क्या? करते हैं। ये आपको भाषा जरूर बनाना होगा बहादुर, ध्यान रखना इस बात को, ठीक है। अब आप पूरा मैं रफ कर रहा हूं। अब क्या हो, ठीक है सर, मल्टीप्लाई करते हैं। आइए अब यहाँ पे समझिएगा, अब यहाँ पे मैं इसको रफ कर रहा हूं स्टेप को। अब क्या करें हम बोले देखो सर, अब जो आपने कहा उसको करके दिखा देते हैं, जो करना होगा लिख के भी दिखाना पड़ता है। हम बोले ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब समझते हैं सर नंबर क्या था हमारे बहादुरों, नंबर दो बटे तीन था। इसको हम लोगों ने क्या किया था, अरे सर सात इक्कीस बनाने के लिए क्या कहते हैं बोलो, सात से ऊपर नीचे मतलब क्या होगा, चौदह बटे कितना था सर, इक्कीस से। लेकिन आपको अब क्या करना होगा सर, दो नंबर पूछा मतलब तीन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो। हम बोले ठीक है, बहुत बढ़िया, एकदम आसान सा स्टेप है, ध्यान रखिएगा। जैसे कर देंगे बहादुरों क्या नंबर होगा सर, forty two upon sixty three प्राप्त हुआ, बहुत बढ़िया। सर एक और नंबर है, हम बोले सेम कहानी उस नंबर के साथ भी रिपीट कर देनी है। क्या हो गया, पांच बटे सात। हम बोले ठीक है। सबसे पहले जो हम नंबर यहाँ पे चेंज किए थे, इक्कीस बनाए थे, सर क्या किए थे, तीन ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किए थे, हो जाएगा पंद्रह बटे कितना, इक्कीस। अब इसको ऊपर नीचे किससे करना सर, तीन से करना है। अब ये कितना बन जाएगा, हम बोले देखो बेटा पैंतालीस बटे कितना हो जाएगा, तिरसठ। अब अगला समझिए, अब बात खत्म हो गई, ठीक ठीक है। अब देखो, अब इसी के बीच में आप खुद समझना, बयालीस बटे तिरसठ व पैंतालीस बटे है ना तिरसठ के मध्य जो है सो परिमेय संख्या कितने देख लो एक बार, ठीक। लिखो forty two upon sixty three व फोर्टी फाइव बटे तिरसठ के मध्य परिमेय संख्या के मध्य परिमेय संख्या कौन कौन संख्या है बेटा बताओ फटाफट से। अरे सर इसके इसके बीच में कौन कौन होगा, हम बोले बयालीस से आगे कौन होता है सर, तैंतालीस होता है। तो हम बोले ये तो forty three upon sixty three हो जाएगा, बहुत बढ़िया। और एक और जो नंबर होगा सर वो फोर्टी फोर अपन कितना हो जाएगा बहादुरों सर, वो है ना वो सिक्सटी थ्री हो जाएगा, देख लीजिएगा। तो यही वो दो परिमेय संख्या निकालना था, ठीक है। अब क्या करेंगे, इस प्रकार लिख लीजिए, फाइनल फाइनल स्टेप है, इस प्रकार, इस प्रकार, ठीक है। देखिए क्वेश्चन या तो दो मार्क्स में या तो चार मार्क्स में, इसलिए हमने पूरा आपको कवर कर दिया, ठीक है भाई। चलो इस प्रकार कौन कौन नंबर है, दो बटे तीन, दो बटे तीन व पांच बटे सात के मध्य मध्य दो परिमेय संख्याएं, दो परिमेय संख्याएं, दो परिमेय संख्याएं forty three upon sixty three, तथा 44 अपन सिक्सटी थ्री है। बात समझे क्या? ये हो गया हेल्दी जो है सो आपको राइटिंग हो गया, आपको इस तरह से लिख करके दिखाना था। यही काम हम प्रीलिम्स में लिखते नहीं है, तो यहाँ पे हर भाषा ख्याल रखना होगा। तो आप देख पा रहे हैं आपको पूरा फुल फुल नंबर मिलेगा, यहाँ पे एक भी नंबर वो काटने की कोई गुंजाइश नहीं है। आइए एक और सवाल हम प्रॉफिट लॉस से उठा लिए, हालांकि प्रैक्टिस में जो कराऊंगा आपको मुख्य परीक्षा की, आप जो भी बच्चे इंटीग्रेटेड कोर्स में है सभी बच्चे को मैं हर दिन कराऊंगा, ये लिखने का काम तो मैं डेली कराऊंगा, इसमें आप बच नहीं सकते। आइए एक और क्वेश्चन यहाँ पे उठाए थे, मान लो कि आपको एक क्वेश्चन को पूछ लिया, मान लो कि प्रॉफिट लॉस का सवाल है। प्रॉफिट लॉस का सवाल क्या है कि एक साइकिल को पहले तीस तीन परसेंट के लाभ पर बेची जाती थी, यदि इसी साइकिल को अड़सठ रुपया और अधिक में बेची जाती है तो इस पर उसको आठ परसेंट का लाभ होगा। ठीक है, तो बताइए साइकिल का क्रय मूल्य क्या होगा। अगर यही क्वेश्चन को प्रीलिम्स में करते तो सीधा सीधा करते सर, देखो आठ परसेंट लाभ का मतलब एक सौ आठ, पाँच पर तीन परसेंट का लाभ का मतलब एक सौ तीन, दोनों का डिफरेंस आ गया पाँच, तो पाँच का मान तिरसठ आ गया सर, एक का मान निकाल के डबल जीरो चिपका देंगे। तो इस तरीके से हम एक लाइन में खत्म कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मुख्य परीक्षा में ऐसा आप नहीं कर सकते। इसके लिए क्या करना होगा, हम बोले आइए इस पर बात करते हैं क्या करना पड़ेगा। मान लेते हैं, ठीक है बात मान लेते हैं, यहाँ पे पहले हल लिख करके आइए, क्या पूछा सर, साइकिल क्रय मूल्य, तो आप यहाँ पे लिखिए माना साइकिल का, ठीक है भाई, देखिए साइकिल का क्रय मूल्य, साइकिल का जो पूछा उसको मानिए, साइकिल का क्रय मूल्य बराबर एक्स रुपया, एक्स रुपीज, ठीक है भाई, मान लिया एक्स रुपया। अब सवाल में जितना बोला उतना करिएगा। अब इस साइकिल को बेचा गया, देखो तो सर देखो ये एक्स का तीन परसेंट लाभ का मतलब एक सौ तीन, हाँ तो कि नहीं, हाँ एक सौ तीन बटे सौ। अब वो सो सर देखो इसी को अगर अड़सठ रुपया और अधिक में बेच देंगे तो क्या होगा, अब ये होगा कि तीन परसेंट की जगह जितना बोले उतना, एक स्टेप ज्यादा लगे लगने दीजिए, स्टेप मिस नहीं करेंगे। जैसे इसको अड़सठ रुपया ज्यादा बेच दिए तो अब एक कितना लाभ हो जाएगा सर, एक सौ आठ। तो यहाँ पे क्या करना है, एक्स का कितना आता है एक सौ आठ परसेंट, परसेंट का मतलब कितना होता है बोलो सर सौ, तो यहाँ पे आप इसको लिख लीजिएगा। अब अगला स्टेप में क्या करेंगे, देखो एक्स वाले को एक साथ ले आता हूँ, ठीक है भाई, तो आप वो आपको कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने इसमें इसको घटा रहा हूँ, तो चलिए स्टेप यहाँ पे देखिएगा, हम इसमें इसको घटा रहे हैं, तो सर ये एक्स का का को मैं चेंज कर रहा हूँ, ठीक है, का का मतलब गुना, ठीक, कितना होगा सर एक सौ आठ बटे बहादुरों कितना सौ। अब समझिए क्या इसको घटा दूं, हम बोले घटा दो, माइनस लगा दो बहादुरों, तो सर ये एक्स का मतलब गुना क्या एक सौ तीन और बटे कितना हो जाएगा बोलो सौ, और बराबर कितना कर देंगे हम लोग अड़सठ कर देंगे, ठीक है भाई। अब आपको कैलकुलेशन करनी है, हम बोले क्या सर ये नीचे इधर सौ है तो एलसीएम करके उधर ले लें, हम बोले बिल्कुल ले सकते हैं। तो यहाँ से क्या कर सकते हैं, देखो एक सौ आठ एक्स, सर ये एक सौ आठ एक्स माइनस कितना होगा बहादुरों, सर ये हो जाएगा एक सौ तीन एक्स और ये बटे कितना हो जाएगा बहादुरों सौ, और ये बराबर कितना हो जाएगा सिक्सटी एट, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है, सौ को इधर मल्टीप्लाई कर देते हैं और आसानी से आपका यहाँ पे हम आंसर देने जा रहे हैं, ध्यान समझिएगा, ठीक है।
तो सर एक चीज बताओ, बोले क्या इन दोनों का डिफरेंस कितना होगा? हम बोले पाँच एक्स होगा, बराबर क्या होगा बहादुरों? अरे सर ये अड़सठ पर दो जीरो चिपक जाएगा। हम बोले बहुत बढ़िया। तो जब पाँच से यहाँ पे कैंसिल करेंगे तो x बराबर क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा सर, ये हो जाएगा कितना, तेरह पच्चे पैंसठ और पाँच छः का तीस, मतलब तेरह सौ कितना हो जाएगा साठ। अब आपको बताना कि अतः साइकिल का क्रय मूल्य तेरह सौ साठ रुपया है। यहाँ लिखिए, भाषा लिखिएगा, अतः अतः साइकिल, ठीक है ठीक है, अतः साइकिल का, ठीक, क्रय मूल्य, खत्म, आखिरी स्टेप था ये, लिख देती है, क्रय मूल्य तेरह सौ साठ रुपया, तेरह सौ साठ रुपया है, ठीक है। तो ये बहादुर आपका जो है सो पूरी तरह से हमें कोई भी स्टेप हमने यहाँ पे मिस नहीं किया, आप देख पा रहे हैं। तो प्रॉपर बातें यहाँ पे लिखनी पड़ती है, ठीक है। तो ये दो सवाल एक सैंपल की तरह हमने बात की आपसे, और बाकी भी जो आपको मेन हमारा था कि वो एनालाइज करा दूं आपको, जो मैं एनालाइजेशन आपको दिया हूँ चार साल का, वो काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके लिए। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको जो आंसर जो लिखने का तरीका वो आपको समझ में आया होगा। और बहादुर ये प्रैक्टिस से धीरे धीरे आता है, एक दिन में कि हम दो क्वेश्चन सिखा दिए आप पूरे मैथमेटिक्स सीखे, ऐसा नहीं होती है, ठीक है। तो हम मुलाकात बीच में करते रहेंगे, तो उम्मीद करते हैं बात आपको क्लियर रहा होगा। और ध्यान रखिएगा कि मेंस में टू द पॉइंट बात करिएगा। अगर आपसे पूछा जाए आपकी एज कितना है, तो आप ये मत बोलना कि हमारे पापा जी का चार, हम लोग चार बेटे हैं ना, चार बच्चे हैं, उसमें से हम सबसे बड़े हैं और हमारा उत्तर किया, हमारा जो एज है वो बाईस साल है। इतना घुमाने जरूरत नहीं है, जो पूछे टू द पॉइंट लिखना, ठीक है। उम्मीद करते बहादुर, उम्मीद अच्छा लगा होगा वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो ये वीडियो को दोस्तों तो अपने भाई बहनों तो शेयर कर देना और वीडियो चैनल को Subscribe कर लेना, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।